तो हेलो भाई लोग, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे google play के payment method में जो gmail सेट होता है उसे आप कैसे चेंज कर सकते हो। तो देखो, बहुत भाई लोगों के साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है कि उनके किसी एक gmail id पे 95% डिस्काउंट वाला ऑफर आ चुका है, लेकिन जब वो लोग गेम में uc buy पे क्लिक कर रहे हैं तो वहाँ पे ऑफर शो नहीं हो रहा है। मतलब कि जो तीन सौ अस्सी रुपये का uc पैक है उसे जब वो लोग बाई करने के लिए क्लिक कर रहे हैं तो वहाँ पे उसका प्राइस 380 ही दिखा रहा है या फिर थोड़ा सा उससे डिस्काउंट हो रहा है, मतलब कि 95% डिस्काउंट नहीं लग रहा है, वहाँ पे उसका प्राइस उन्नीस रुपया नहीं दिखा रहा है। तो यही प्रॉब्लम आ रहा है बहुत भाई लोगों के साथ। तो उसी का सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और यहाँ पे मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये जो uc का पैक है तीन सौ अस्सी रुपये वाला, तो इसे इस पर मैं क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे इस पर मैंने क्लिक कर दिया है और यहाँ पे आप लोग देखना, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे, अ, तीन सौ चालीस रुपया दिखा रहा है और ऑफ़र में देख सकते हो ऑफ़र में चालीस रुपया डिस्काउंट अप्लाई हुआ है। लेकिन हमें यहाँ पे 95% डिस्काउंट वाला ऑफ़र अप्लाई करना है, जिससे कि ये जो पैक है आप मात्र उन्नीस रुपये में ले पाओगे। तो उसके लिए जिस gmail id पे ये ऑफ़र आया होगा 95% डिस्काउंट वाला, उस gmail id को आपको यहाँ पे सेट करना होगा, मतलब कि google play के payment method में। तब जाके आपके उस gmail id के थ्रू यहाँ पे uc buy होगा और वो जो 95% डिस्काउंट वाला ऑफर है वो अप्लाई होगा। तो यहाँ पे आपका कौन सा gmail use हो रहा है उसे देखने के लिए यहाँ पे नीचे जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिखा हुआ है उस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको अपना gmail दिख जाएगा कि आपका कौन सा gmail यहाँ पे यूज हो रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये जो gmail है, ये gmail id, मतलब यहाँ पे जो gmail id दिखा रहा होगा वही gmail id आपका यूज हो रहा होगा uc buy करने के लिए google play के payment method में। तो यहीं पे आपको वो gmail id सेट करना है जिस gmail id पे ऑफर आया रहेगा 95% डिस्काउंट वाला। तो भाई लोग देखो, google play के payment method से gmail change करने का एक ही सॉल्यूशन है और वो आपको थोड़ा मुश्किल लग सकता है, लेकिन अगर आपको यहाँ से gmail change करना है तो आपको वो सॉल्यूशन यूज करना ही होगा। तो देखो, सॉल्यूशन ये है कि आप जिस gmail id को यहाँ पे सेट करना चाहते हो उस gmail id को छोड़ के बाकी जितने भी gmail id होंगे आपके फ़ोन में उसको रिमूव करना होगा। तब जाके आपका बचा हुआ एक gmail id जो रहेगा आपके फ़ोन में वो gmail id यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट पे आ जाएगा google play के पेमेंट ऑप्शन में। तब जाके जब आप uc buy पे क्लिक करोगे तो आपका वो gmail id use होगा जिस पे ऑफर रहेगा और जो ऑफर रहेगा वो ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा। तो भाई लोग, अगर आपको नहीं पता है कि gmail id को फ़ोन से कैसे रिमूव करते हैं तो उसका ट्यूटोरियल मैंने वीडियो के लास्ट में लगा दिया है, आप उसे देख लेना। तो एक बात का ध्यान रखना, gmail id रिमूव करने से एक प्रॉब्लम आ सकता है, मतलब कि अगर आपने अपना गेम का अकाउंट है वो gmail id से बनाया होगा तो जब आप gmail id को रिमूव कर दोगे जिस gmail id से आपके गेम का अकाउंट होगा तो आप वापस लॉगिन नहीं कर पाओगे।
तो उसका सोल्यूशन ये रहेगा कि आप पहले क्या करना, अपने गेम में ट्विटर या फिर फेसबुक, मतलब आईडी में ट्विटर या फिर फेसबुक लिंक कर लेना, ताकि जब आप जीमेल आईडी रिमूव कर दो तो आप अपना ट्विटर या फिर फेसबुक अकाउंट के थ्रू गेम में वापस लॉगिन कर पाओ। तो चलो फिर मैं आपको ट्यूटोरियल दिखा देता हूँ। तो भाई लोग इसके लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में आना है और सबसे नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा अकाउंट एंड सिंक का, तो उसे ओपन करना और इसमें आपको गूगल का जो ऑप्शन होता है गूगल अकाउंट का, उसे ओपन करना है। हो सकता है कि आपके फ़ोन में थोड़ा डिफरेंट हो तो आप देख लेना। तो वहाँ पे आपको आपके फ़ोन में जितने भी जीमेल्स होंगे दिख जाएंगे। तो उस जीमेल को छोड़ के जिस जीमेल पे ऑफ़र आया रहेगा उस जीमेल को छोड़ के बाकी जितने भी जीमेल्स होंगे आपके फ़ोन में उनको रिमूव करना है। तो जिस जीमेल आईडी को रिमूव करना होगा आप उस जीमेल पे एक बार क्लिक करना। सबसे नीचे आपको डिलीट अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, तो डिलीट अकाउंट पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना। जैसे ही ओके पे क्लिक करोगे तो वो जीमेल आईडी आपके फ़ोन से रिमूव हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको एक एक करके बाकी सभी जीमेल आईडी को रिमूव करना है, उस एक जीमेल आईडी को छोड़ के जिस पे ऑफर रहेगा, तब जाके आपके गूगल प्ले में, मतलब गूगल प्ले के पेमेंट मेथड में वो जीमेल ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा और आप ऑफर को यूज कर पाओगे। तो भाई लोग आई होप कि आप सब कुछ अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन रहेगा तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो गूगल प्ले का जीमेल चेंज हो चुका है और यहाँ पे ऑफर वाला जीमेल आ चुका है। तो भाई लोग ये ऑफर रिडीम करने में अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रहा हो तो आप एक बार ये वीडियो ज़रूर देख लेना। इस वीडियो में मैंने शुरू से लेकर लास्ट तक जितने भी प्रोसेस है सब कुछ बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा है, तो आप एक बार इस वीडियो को ट्राई कर लेना, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, आप इजीली इस ऑफर को रिडीम कर पाओगे।